प्रेंड्स वैसे तो PPA यानि पब्लिक प्रोविडेंट पंड बहुत ही पॉपिलर ऑप्शन है जहां तक टैट सेविंग इंस्ट्रुमेंट में हम नाम इसका हमेशा लेते हैं और लोग इसमें इंवेस्ट भी करते हैं तोकि यह एक्जेम्ट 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 यान इसके अलावा मैं आपको आज ऐसे आर्ट पॉइंट बताऊंगी जो आपको जानने के लिए बहुत जरूरी है मैं हूँ सिये करूनाज जैस्वाल और यही हम आज करूनाज नालेज नेक्टर में देखते हैं इसका पहला पॉइंट यह है कि इसका जो इंक्रust होता है वह कार्टरली सेफ होता है याने कि यह शुरुबात कि एक कार्टर के शुरुबात में इसका इंक्रस्न सेफ किया जाता है और वो भी उसके पिछले तीन महीने के जो भी government bonds के जो rates है उसका average लेकर ये interest rate set किया जाता है और इसका दूसरा benefit ये है कि वैसे तो लोग समझते हैं कि जब भी हमने PTF में invest किया तो यहने 15 साल के रहे तो भूली जाओ लेकिन ऐसा बिलकुल नहीं है क्योंकि छटवे साल यानि कि 6 येर के बाद आप definitely जो चौथा साल या पाचवा साल में जितना भी balance है उसका 50% कुछ conditions पर आप definitely उसे withdraw कर सकते हैं अगर contribution करेंगे आगे भी चलकर इस condition पर आपने extend किया होगा तो जितना भी extension period के starting का जितना balance है उसका maximum आप 60% ही withdraw कर सकते हैं अगर आपने ये condition नहीं रखिए कि आप contribution आगे नहीं करने वाले है फिर भी आप इसे extend करना चाहते हैं तो आप कभी भी किसी भी समय after maturity आप पूरा आमाउं निकाल सकते हैं इसका ये है कि इसका जो 10-year है वैसे तो 15 साल का है लेकिन आपका maturity हो गया है और इसके बाद आपको लगता है कि आपको extend करना है तो आप 5 साल के block of year के लिए आप एक्सेंड कर सकते हैं आपको ये भी option रहता है कि आप contribution के साथ एक्सेंड करना चाहते हैं या अगर आप चाहत करना है तो जबी भी आपका ये PPF mature हो जाएगा याने कि 15 साल हो जाएंगे तो उसके बाद एक साल के अंदर आपको आपका जो भी post office या जिस bank में आपका PPF है वहां जाकर आपको apply करना पड़ेगा और आपका option आपको select करना पड़ेगा कि contribution के साथ या बिना contribution के साथ आपको extend करना है और अगर आपने ये option भी नहीं किया याने कि आपने खुद से होकर extension का apply नहीं किया तो आपका definitely बिना contribution के extend किया जाएगा और आपका जो balance है उस पर आपको normal जो interest rate जो declare होता है वो आपको मिलेगा और आप साल में एक बार withdrawal कर सकते हैं और इसका चौथा benefit यह है कि आपका previous balance है maximum उतना आप लोन ले सकते हैं तो यह best benefit है कि जितना भी उस वक्त जब आप लोन के लिए apply कर रहे हैं जो interest rate रहेगा उस पर 1% extra याने कि समझ लेजे कि अभी current rate है 7.1 तो उस पर आपको 1% extra याने कि 8.1% के interest पर आपको लोन मिल सकता है और वो आपको 3 साल के अंद याने कि अगर 7.1 अभी अगर interest rate है तो 6% extra याने कि आपको 13.1% के rate पर आपको repay करना पड़ेगा अगर आपने 3 साल के अंदर repay नहीं किया तो इसका 5th benefit आपको तब मिलेगा याने कि पूरे महिने का जो interest होता है तो उसके लिए आपको between 1st to 5th जो date आती है हर महिने के उसके द करने के आखरी तारीक तक जितना भी minimum balance है उस पर ही calculate होता है तो इसके लिए आपको between 1st and 5th of the month उस दौरान आपको contribute करना बहुत जरूरी है ताकि वो पूरे महिने के लिए आपको उसका interest मिल सके उस balance पर क्योंकि वैसे तो इसका interest आपको monthly calculate होता है लेकिन इसका compounding annually होता है त तो अगर आप चाहते हैं कि आपका जितना भी contribution है उस पर आपको उस महिने के लिए आप पुरा interest मिले और उसमें आप check भी deposit कर रहे हैं तो उस check को आप जरूर एंशार करें कि वो आपको at least 5 वी तारीक तक आपके account में definitely credit हो जाए वरना वो without interest ही आपके लिए साबित होगा औ या अगर हमारा residency status ही अगर change हो गया कि हम abroad shift हो गए तो ऐसे cases में आप definitely withdraw कर सकते हैं यह शर्थ पर कि आपके account को 5 साल minimum complete हो गए होंगे तो यह आप foreclose कर सकते हैं लेकिन इसमें एक penalty जरूर आपको लगाई जाएगी कि 1% का जो interest है जैसे अगर आपने 8 साल का अगर आपका account complete ह हुआ होगा और आपने जितना भी quarterly interest rate आपने कमाए होंगे उसके ओपर लेकिन 1% पूरे tenure याने कि पूरे आठो साल के लिए आपको 1% कम दिया जाएगा उस account पे और आपको यह balance मिल सकेगा withdrawal के लिए तो ऐसा नहीं है कि आप इसमें से पैसे नहीं निकाल सकते हैं for close नहीं कर सकते हैं कर सकते हैं लेकिन penalty के साथ वैसे तो PPF में 1,50,000 तक ही एक individual invest कर सकता है याने कि लिमिटेशन है तो भले ही यह popular है government-backed है आपका पैसा यहां नहीं डूबेगा और interest भी बहुत assured रहता है फिर भी आप limit हो जाते हैं क्योंकि amount के लिए आप 1,50,000 ही कर सकते हैं लेकिन यहां पर एक हम रास्ता यह निकाल सकते हैं कि अगर आपकी spouse के नाम पर आप एक PPF का account खोलते हैं और आपकी spouse को याना की wife को आप gift करते हैं जो के Indian taxation law के हिसाब से जबी भी हम अपने relatives को और वो भी गिने चुने जो हमारे करीबी relatives हैं उन्हें हम gift करते हैं तो वो tax free होता है तो वो gift तो tax free होगा और उस पर का जो interest रहेगा वैसे तो आपके income में club होगा लेकिन क्योंकि वो exempt रहता है तो उससे कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि अगर आपके income में club भी होगा तो वो exempt ही रहेगा तो आप definitely additional जो tax benefit है आप इसका फायदा उठा सकते हैं और आप अपने wife अगर उस individual ने कर्स भी लिया होगा और अगर वो bankrupt ही होता है या अपना loan repay करने के लिए capable नहीं होता है तक्षम नहीं रहता है तो कोई भी Indian court या कोई भी creditor कोई भी लेंदार उसके इस balance को हाथ नहीं लगा सकता है क्योंकि यह safe है इसे जो भी loan है उसको recover करने के लिए इस balance को utilize नहीं किया जा सकता तो यह legal protection है PPF के account holders के लिए और उनके balance के लिए तो definitely आप PPF के लिए मैं आपको यही recommend करती हूं कि आप definitely खोले क्योंकि यहाँ पर capital और return दोनों की guarantee होती है